Hey Plantaholics, welcome back to my channel. Hope you're doing well friend. This video is all about shade loving flowering plants in India. तो आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ही खुबसूरास से ऐसे flowering plants दिखाऊंगे. अगर आपके धूप बहुत कम आती है, तो आप इन plants को अपने garden में ज़रूर इंक्लूट करिए, अगर आप balcony gardening करते हो, तो आपके लिए ये perfect plant है, क्योंकि कई बार हमारी जो balcony होती हो, ऐसी phasing होती है, जहाँ पर धूप कम आती है. तो सबसे पहला जो आप plant देख रहे हो, ये है सिन्रेडिया का, जो की काफी जादा देखने में खुबसूरास सा लगता है. एक अठे friends, इसमें 100 से उपर भी flowers खिलते हैं, तो अगर आपको ये plant nursery पे मिल जाता है, तो अभी आप लाकर इसकी कलियों वाले जो plant होते हैं, उनको आप लगा लीजे, बहुत जादा देखने में खुबसूरास सा लगता है. Second, जो आप flowering plant देख रहे हो, ये है प्रिमला का, जिसे प्रिम्रोज भी कहते हैं, और friends, ये है प्रिमला वरल गैरिस, इसकी कई सारी वराइटीज आती है, जैसे प्रिमला और कॉनिका भी होती है, उसकी जो leaves का टेशा थोड़ा सा, अलग सा होता है, फर्स सा होता है, लेकिन flowering इसी तरीके से cluster में होती है, तो काफी जादा ये plant देखने में खुबसूरत से लगता है, और ये भी कम धूप में बहुत अच्छे से flowering करता है, और इसे आपको shade वाले एरिया में रखना होता है, अगर आप कहाँ धूप आती है, फिर भी आपको इनको ऐसी जगा पर इसा shade loving flowering plant होता है, जो की perennial by nature होता है, और बहुत ही खुबसूरत और unique इसके भी फ्लाज देखने में लगते हैं, और बहुत beautiful इसमें bunch खिलता है, और ये plant यहां का native नहीं है, लेकिन भी ये winter season में इधर North India में बहुत अच्छे से आपको नर्सरी इस पे देखने को मिलेगा, इसकी भी जो sunlight requirement होती है, वो यही होती कि इसे shade काफी जादा पसंद होता है, थोड़ा सा थंडा सा environment पसंद होता है, तो ऐसी जगापे रखिए, जहां पे बिल्कुल कम सी धूप मिले, और पानी भी फ्रेंट्स ये जितने भी plants हैं, उसमें आपको soil check करके डालना है, क्योंकि जब shade रहती है, तो फिर आपको पानी भी कम सा डालना होता है, क्योंकि दूप में रखते है plants, तो जो moisture होता है, वो evaporate हो जाता है, नेक्स जो आप flowering plant देख रहे हैं, यह है geranium का, geranium भी बहुत ही खुबसूरत एक winter flowering plant होता है, shade में बहुत अच्छे से flowering करता है, इसमें जादा देखने में कुपसूरत सा लगता है, इकटे इस तरीके से bunch पे flowering करते हो, काफी time तक के लिए इसके flowers होते हैं, इसके बाद next, जो आप flowering plant देख रहे हो, यह है poinsetia, although इसके flowers बहुत ही छोटे से होते हैं, बिलकुल नाम मातर के ही friends, yellow color की छोटे-छोटे से flowers किलते है लेकिन इसका folie जितना जादा attractive सा लगता है कि और इसे लोग बहुत जादा पसंद भी करते हैं, इसकी colorful leaves की वज़े से और perennial by nature होता है, तो अगर आप कहां भी कम धूपाती है, तो वहाँ पे इसकी जो पतियों का रंग होता है, वो इसी तरीके से dark बना रहता है, क्योंकि इसे जो महौल होता है, वो काफी जादा अच्छा soothing ठंडा पसंद होता है, राते लंबी से पसंद होती है, जब winters में आपका Christmas के समय में जो इस तरीके का weather होता है, उसमें इसकी जो पतियों का color होता है, वो बहुत ही जादा देखने में कुप सूरत सा लगता है, क्योंकि उ लंबी होती हो, और जो day का time होता है, वो कम सा होता है, तो इसको भी आप shady area में रखेंगे, तो बहुत अच्छे से इसका color होगा, वो maintain रहेगा, इसके बाद next जो आप flowering plant देख रहे हो, यह है Impatience के, Impatience भी बहुत ही कुप सूरत एक winter flowering plant होता है, काफी सारे colors में आपको मिल आप इसे pot के through भी लगा सकते हो, नहीं तो आप आपको baby plants भी nurseries पे मिल जाएंगे, तो वो भी आप लगा लीजे, थाली वाले pots में लगाएंगे, उसमें भी अच्छा लगता है, hanging basket में भी अच्छा लगता है, फोड़ा सा इसका shape भी जो होता है, वो बहुत ही जादा देख वाले जितने भी plants में आज आपको दिखा लोगता है, पानी का आपको ध्यान बहुत जादा जरूरी होता है, क्योंकि थोड़ा सा उपन नीचे पानी होगा, तो यह जो plants होंगे, वो खराब हो सकते हैं, इसका आप ध्यान जरूर किया, और जब भी आप पानी अगर आप कम स इनके जड़ों में डालते हैं, तो थोड़ी सी आप misting हलके-लके सी कर देंगे, तो foliage भी neat and green रहेगा, और बहुत खूपसुरस से यह flowers आपको बना के देगा, शॉर्ट है प्लांट होता है, तो बहुत जादा देखने में यह attractive सा लगता है, इसे भी आप broad pots में लगाएंगे, तो बहुत जादा देखने में खूपसुरस से लगेगा, तो इसे भी ज़रूर इंक्लूट करिएगा, इसके बाद next जो आप flowering plant देख रहे हो, यह है कैलेंचो, कैलेंचो तो shade में बहुत अच्छे से flowering करते हैं, तो धूप कम आ रही है, तो यह perfect plant है आपके लिए, और perennial by nature होता है, तो आप इसे सालों साल अपने बचा सकते हो, कटिंग के थरूँ, इवन लीफ के थरूँ भी इसका propagation बहुत ही आसानी से होता है, तो इसे आप जरूर इंक्लूट करिएगा, colors भी आप देख सकते हो, कि काफी सारे colors आपको मिल जाते हैं, तो आप season इसको save भी कर सकते हैं, और friends, इसमें भी colors आपको काफी सारे मिलेंगे, ये भी shade में बहुत अच्छे से flowering करता है, काफी जादा hardy by nature होता है, और denthess जो plant होता है, उसकी family से होता है, तो इस plant को आप अपने garden में जरूर इंक्लूट करिएगा, काफी जादा देखने में खुबसूरत से लगते ह इसके जो flowers होते हैं, तो और इसमें colors की भी मैं बात करूं, तो काफी सारे colors में ये आपको nurseries पे मिल जाएगा, इस तरीके का red है, अभी जो आपने देखा pink था, और फिर बहुत सारे colors में friends, आपको nurseries में मिल जाता है, तो इसकी अगर आपको छोटी सी pod मिल जाती, तो आप इ और इसके flowers जो होते हैं, काफी जादा गठे से खिलते हैं, तो आपका जो garden होगा, वो काफी जादा देखने में खुबसूरत सा लगेगा, तो friends, अगर आपके घर में धूप कमाती है, तो इन shade loving flowering plants को अपने garden में ज़रूर include करेगा, तो friends, I hope आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा, और friends, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है, तो please मेरे चानल को like, share, subscribe जरूर कीजेगा, और comment section में जरूर बताइएगा, कि इन में से आपको कौन सा plant सबसे जादा पसंद आया, या फिर आप इस वीडियो को देखने के बाद कौन से plant को अपने garden में include करने वाले हो, तो friends, वीडियो पसंद आया है, तो like, share, subscribe करना ना भूले, hope you like the video, thank you so much.